नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आचार्य मयंक शर्मा। हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज हम चर्चा करेंगे 8 अप्रैल को पड़ने वाले देश के पहले सूर्य ग्रहण के बारे में। सूर्य ग्रहण पड़ने जा रहा है 8 अप्रैल को, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, 12 राशियों पर क्या इसका प्रभाव पड़ेगा, इसकी जानकारी देंगे। देश दुनिया पर इस ग्रहण में क्या असर देखने को मिलेगा या किन देशों में ग्रहण दिखेगा, आज उसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो दर्शकों, सूर्य ग्रहण जब जब पड़ता है या जब जब चंद्र ग्रहण पड़ता है तो हमारे मन के ऊपर, हमारे शरीर के ऊपर ये बहुत जबरदस्त इफेक्ट डालता है। अगर ग्रहों की बात करें इस दिन कि किन ग्रहों की युति रहेगी, देखिए अगर बात करें तो सूर्य वर्तमान में मीन राशि में चल रहे हैं, जहां पर राहु और शुक्र जो है उस समय विराजमान रहेंगे और 8 तारीख को तो वहां पर चंद्रमा भी उसी राशि से गुजरेंगे। तो यानी कि बात करें तो चतुर्ग्रही योग बनेगा 8 अप्रैल के दिन सूर्य ग्रहण के चलते। अब इस सूर्य ग्रहण से हमारी 12 राशियों के ऊपर ये क्या प्रभाव डालेगा, किस तरह की समस्याएं रह सकती हैं या किन राशियों को इस ग्रहण के चलते लाभ भी हो सकता है, इसकी जानकारी आपको विशेष देंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि क्या कुछ सावधानियां आपको रखनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले बता दें कि सूर्य ग्रहण कहां पर दिख रहा है। देखिए 8 अप्रैल का सूर्य ग्रहण जो है वो भारत में तो बिल्कुल नहीं दिखाई देगा, तो खगोलीय घटनाक्रम से भारत पे इसका कोई इफेक्ट नहीं रहेगा, कोई सूतक नहीं लगेगा, किसी भी तरह के डरने घबराने की जरूरत नहीं है, ना ही कोई दान दक्षिणा करने की ऐसी आवश्यकता रहेगी। ये जो ग्रहण है ये यूरोपियन कंट्री में, ब्रिटेन में दिखेगा और साथ ही साथ यूएस, कनाडा, प्रशांत महासागर के कुछ हिस्सों में दिखेगा और आ, हम कह सकते हैं कि यूरोपियन कंट्री में इसका बहुत ज्यादा प्रभाव रहेगा। तो वहां पर जो भारतीय लोग रह रहे हैं, जो ज्योतिष को मानते हैं, जो हमारे वीडियो देख रहे हैं, उनको कुछ सावधानियां रखनी पड़ेगी ग्रहण काल के दौरान, क्योंकि कहा जाता है कि सूर्य ग्रहण में ग्रहण से 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है, मंदिर के कपाट बंद हो जाते हैं, कोई भी शुभ कार्य, धार्मिक कार्य वर्जित हो जाता है और ग्रहण के दौरान भी पूजा पाठ जो है आप मंदिर में नहीं कर सकते हैं और उस समय योग का सहारा ले सकते हैं जिस समय ग्रहण होता है। कहते हैं कि सूर्य को जब ग्रहण लगता है तो हमारी आत्मा को कष्ट पहुंचता है और जब चंद्र को ग्रहण लगता है तो हमारे मन को आघात पहुंचता है। तो ग्रहण काल के दौरान क्या सावधानियां रखनी चाहिए? देखिए, ग्रहण काल के दौरान किसी भी तरह का वाद विवाद से बचें। जैसे हिंदुस्तान में तो ये ग्रहण नहीं दिख रहा है, लेकिन फिर भी इस दौरान आपको वाणी पर संयम रखना चाहिए, कोई डिस्प्यूट ना करें और कोई भी नए कार्य की शुरुआत भी कम से कम 8 अप्रैल के दिन तो ना करें, तो आपके लिए ये बेहतर रहता है। तो दर्शकों, अब फटाफट से बता देते हैं कि 12 राशियों के ऊपर इस ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ने वाला है।
तो शुरुआत कर लेते हैं मेष राशि से। मेष राशि वालों, ये जो ग्रहण आपके पड़ने जा रहा है मीन राशि में बारहवें भाव में रहेगा, जिसके चलते थकावट बहुत ज्यादा महसूस करेंगे और अनिद्रा की समस्या या सेहत संबंधी परेशानी से आप दो चार रह सकते हैं। कहते हैं ना कि इस ग्रहण, जब भी कोई ग्रहण पड़ता है तो उसका असर आने वाले कुछ दिनों तक हमारे ऊपर पड़ता है। तो आप क्या करें, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपको क्या ध्यान रखनी है मेष राशि वालों, अपनी सेहत का ध्यान रखना है, उसके अलावा और कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी। तो सेहत संबंधी परेशानी रह सकती है। इसके अलावा कार्य व्यवसाय के लिए ये आपके लिए सामान्य रहेगा, लेकिन इस दौरान आने वाले कुछ दिनों तक नए कार्य की शुरुआत भी ना करें। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के लिए ये ग्रहण बहुत ही शानदार रहेगा, क्योंकि ग्यारहवें भाव में सूर्य ग्रहण का पड़ना आपके लिए काम कारोबार के दृष्टिकोण से अच्छा है। व्यापार में धन लाभ होगा, संतान की सेहत में सुधार होगा और आपकी आर्थिक स्थिति भी काफी मजबूत रहेगी। अब बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों के लिए दशम भाव में ग्रहण पड़ना ये दिखाता है कि कार्यस्थल पर किसी से वाद विवाद हो सकता है। तो ये वाद विवाद सात तारीख से लेके दस तारीख के बीच में हो सकता है, यानी कि सात अप्रैल से दस अप्रैल के बीच में। तो थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी होगी इन दिनों में। किसी भी तरह का वाद विवाद मत करें, ना ऑफिस में ना अपने घर पर। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। वैसे काम कारोबार के लिए, सामान्य लाभ के लिए ये ग्रहण आपके लिए अच्छा कहा जा सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों की, जिनके भाग्य स्थान में ग्रहण पड़ रहा है, तो ये ग्रहण आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। भाग्य वृद्धि के संकेत लेके आ रहा है, सुख साधन भी बढ़ेंगे, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, सभी कार्य पूर्ण होते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दर्शकों, अष्टम भाव में मंगल शनि बैठे हैं, ये बैठे हैं तेईस अप्रैल तक। तो आने वाले तेईस अप्रैल तक आपको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखना चाहिए। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए ये ग्रहण जो है अच्छा नहीं कहा जा सकता है। शारीरिक कष्ट, मानसिक तनाव रह सकता है, सेहत अचानक से खराब हो सकती है, तो अपनी सेहत का ध्यान रखें। किसी नए कार्य की शुरुआत ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा और कहीं भी धन का निवेश ना करें। अब आते हैं कन्या राशि पर, जिनके सप्तम भाव में ग्रहण पड़ रहा है। तो सप्तम भाव में ग्रहण के चलते कहीं ना कहीं कुछ दिनों तक वैवाहिक जीवन में खटास और मिठास बनी रह सकती है, यानी कि छोटी मोटी बात को लेकर तकरार हो सकती है और कहीं ना कहीं वो चीज जल्दी दूर होके संबंधों में सुधार भी हो सकता है। तो कोशिश अपनी तरफ से ना करें कि कोई ऐसी गलती हो जिससे आपके वैवाहिक जीवन में परेशानी पैदा हो। काम कारोबार के लिए, धन लाभ के लिए गोचर आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करते हैं तुला राशि वालों के, जिनके छठे भाव में ये ग्रहण पड़ रहा है, तो गुप्त शत्रु से बाधा परेशानी हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी रह सकती है, भागदौड़ आपकी लाइफ में आने वाले कुछ समय तक बनी रहेगी। हालाँकि काम कारोबार के लिए, धन लाभ के लिए ये ग्रहण आपके लिए शुभ रहेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की, जिनके पंचम भाव में ग्रहण पड़ रहा है। इस ग्रहण के चलते देखिए यहाँ आपको पेट संबंधी तकलीफ वृश्चिक राशि वालों रह सकती है और वाणी पर थोड़ा संयम भी रखना होगा। धन लाभ जरूर होगा, क्योंकि इन चार घरों की दृष्टि आपके लाभ भवन पर पड़ रही है, तो धन लाभ अच्छा खासा मिलता हुआ नजर आ रहा है इस समय पे।
सुख साधन भी बढ़ेंगे और आपका काम कारोबार भी अच्छा रहेगा। बात करते हैं धनु राशि वालों की, जिनके चतुर्थ भाव में ग्रहण पड़ रहा है तो मानसिक और शारीरिक पीड़ा से ग्रसित रह सकते हैं। इस समय आपको घर परिवार पे किसी भी तरह के वाद विवाद से बचना चाहिए। सेहत का ध्यान रखें इस समय। कार्यस्थल पर हालांकि आपके लिए समय अच्छा रहेगा, काम कारोबार के लिए, धन लाभ के लिए ये जो ग्रहण है शुभ रहने वाला है। अब बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए, जिनके लिए ग्रहण बहुत ही शानदार रहेगा। मकर राशि वालों को इस समय काफी अच्छा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ व्यापार में धन लाभ मिलेगा, काम कारोबार में बहुत अच्छा करेंगे, घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, मित्रों के सहयोग से कोई रुका हुआ कार्य पूर्ण हो सकता है और भाग्य वृद्धि के योग बनते हुए नजर आ रहे हैं मकर राशि वालों। अब बात करते हैं कुंभ राशि वालों की, जिनके दूसरे भाव में ग्रहण पड़ेगा तो कुंभ राशि वालों वाणी पर इस समय संयम रखें और धन का निवेश करने से आपको इस समय बचना चाहिए, तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। इसी के साथ आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण सलाह क्या है कि इस समय कोई भी नए बिजनेस की शुरुआत या नौकरी परिवर्तन से इस महीने कम से कम आपको बचना चाहिए अप्रैल के मास में, तो आपके लिए उत्तम रहेगा। अब बात करते हैं आज की अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि वालों, आपके लिए जो ग्रहण आप ही की आ, कहना चाहिए राशि में पड़ रहा है, क्योंकि सूर्य चंद्रमा आप ही की राशि में रहेंगे, तो ये ग्रहण आपको सबसे ज्यादा प्रभावित करेगा। क्या दिक्कतें रह सकती हैं? देखिए, इस समय सेहत संबंधी परेशानी रह सकती है, घर परिवार में जीवन साथी के साथ कोई डिस्प्यूट हो सकता है, काम कारोबार में कोई आपसे गलती हो सकती है, धन के मामले में कहीं गलत निवेश हो सकता है, किसी को पैसा उधार दे सकते हैं और पैसा लौट के नहीं आएगा आने वाले समय में, तो ये कुछ सावधानियां हैं, ये आपको रख के चलनी चाहिए, तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। कोई भी नई शुरुआत मत करें और तनाव से बचें, मानसिक तनाव से बचें। योग का सहारा लें तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। तो दर्शकों, हमने आज आपको बताया कि ग्रहण का 12 राशियों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। इसके साथ साथ बता रहे जिन लोगों की कुंडली में सूर्य राहु या सूर्य केतु की युति होगी या राहु चंद्रमा या केतु चंद्रमा की युति होगी, उनको इस ग्रहण के चलते ज्यादा मानसिक तनाव रहेगा। तो मानसिक तनाव से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? आपको सूर्य देव की आराधना करनी है, सूर्य देव को रोजाना जल चढ़ाना है। और ग्रहण का प्रभाव कहते हैं कि दो दिन पहले शुरू हो जाता है, यानी कि छह तारीख से लेके और दो दिन बाद दस तारीख तक इस ग्रहण का प्रभाव बहुत ज्यादा रहेगा। और इस दौरान आपको क्या करना है कि ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, सूर्य देव को जल चढ़ाएं, अपने पिताजी या दादाजी का आशीर्वाद जरूर लें, ब्राह्मण या पुजारी को दान दक्षिणा, गुड़ गेहूं का दान करें, उनको वस्त्र इत्यादि दें पीले रंग के, तो बहुत ही शुभ रहेगा। जिस दिन ग्रहण पड़ रहा है उस दिन सभी राशि वाले भगवान शिव की आराधना करें, हनुमान जी की पूजा करें और साथ ही साथ सूर्य देव की आराधना करें। ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करेंगे, योग का सहारा लेंगे, मन को शांत रखेंगे, जल्दबाजी नहीं करनी है उस दिन, कोई भी बड़ी डील नहीं करनी है, तो आपके लिए चीजें आराम से ठीक हो जाएंगी।
तो दर्शकों, आज फिलहाल इतना ही। आचार्य मयंक शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
For more of such videos, do like, share and subscribe to ET Now Swadesh.